पुस्पास कीशन में आपका स्वागत आज में नई रेसिपी ले कराई केसर दूद मोदक बनाने के लिए मैंने 2 लिटर दूद लिया चलते हैं गैस की तरफ केसर दूद मोदक बनाना शुरू करें अदक पानी कड़ई में डाल देती हैं पानी डालने से हमारा दूद कड़ई में चिपकेगा नहीं कड़ई में दूद डाल देती हैं मैंने मोदक बनाने के लिए मैंने फुल क्रीम दूद लिया हैं मोदक बनाने के लिए हमें फुल क्रीम दूद की जरूरत पड़ती हैं मोद दूद को हमारा अच्छे से उबाल आ चुक आये दूद को 20 मिल इस यह चमत हमेस के चलनाना जर सी किनारेख से छट्याट हमेंगे किंस करने रहाए पड़ाओ में दूद को डाला था अब नहीं हमारा तौनबें दैड़र बचा है इस तरह से दूद को बालना है यहाँ 2 लिटर दूद का पांसओ ह्राम बचाइश इस इस्सिलस पर चीड़ करें यहlor sok बारें दिक जो consuming studygenih कर लेदे ONE कि दालने के बाद में हमारा दूद सा पतला हो जाता है इसको अच्छे असक्त मिक्स कर लेए मोधक बनाने के लिए हमारा मिस्रम बंद करते हैं अब मैं इसको ठंड़ा कर लेती तो ठंड़ करने के बाद में रोख ener करों पॉह अर्पानाने के लिए मिस्रम छो में लेटे हैं जो फ्रत बनाने के लिए मोदग बनाने के लिए हमारी बॉल्स बन कर त्यार हो चुकि अंगूटे की सायता से इस तरह से दबा लेते हैं बारी कटे काजू, किस्मिस और पिस्ते डाल देती हूँ बॉल्स बना लेते हैं इस तरह से उगुली की साइता से घुमाते जाए और मोदक हमारा बनता जाएगा मोदक पर जैन बना लेते हैं इस तरह से आप देख सकते एक मोदक हमारा बन करते हैं रहो चुकर इस तरह से मैं सारे मोदक बना लेते हैं अमारे मोदक बन कर त्यार हो चुके आज से बहुत सुन्दर मोदक बनें आप ये एक बार मेरे तरीके से आज से गणए सतूर्ती पर मोदक जरूर बनाएं मुद्व बनाने का मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइब, सेर, कमेंट मेरे चैनल पर आप नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले